फ्रेंड्स, MCSA Academy में आपका स्वागत है। आई होप आप लोग अच्छे होंगे और इन्जॉय के साथ पढ़ाई भी कर रहे होंगे। जैसा कि हम लोग साइंस में कई चैप्टर्स पढ़ चुके हैं, तो अब आप, आप लोगों को उन सारे चैप्टर्स में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, उससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप लोग आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो चलिए उसी क्रम में हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं। आज का भी हमारा जो चैप्टर है वो ईंधन से रिलेटेड ही है, तो चलिए इसी से क्वेश्चन सीरीज हम लोग सॉल्व करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एक है, निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? आपको बताना इनमें से कौन सा है जो सही सुमेलित नहीं है। पहला सीएनजी, मीथेन और इथेन, एलपीजी, ब्यूटेन और propane, coal gas, hydrogen, methane, carbon dioxide, water gas, methane. तो आपको बताना है कि इसमें से कौन सा है जो सही सुमेलित नहीं है। और सी-, क्या सीएनजी में मीथेन और इथेन पाए जाते हैं, एलपीजी में ब्यूटेन प्रोपेन पाए जाते हैं, ये बताना है। तो चलिए आंसर दीजिए क्या हो सकता है। और हम लोग अगर पिछला वीडियो आप लोग देखे होंगे तो इसका आंसर आसानी से बता सकते हैं, क्योंकि कुछ क्वेश्चन जो है रिपीटेड भी है और कुछ क्वेश्चन आप लोग का रिवीजन भी हो जाएगा। तो चलिए बात कर लेते हैं। पहला बोला सीएनजी, सीएनजी में मीथेन और एथेन होते हैं, ये आपका राइट है। सीएनजी में मीथेन और एथेन पाए जाते हैं, ये आपका सही है। एलपीजी में मैंने बताया था कि आपको ब्यूटेन और प्रोपेन पाए जाते हैं। एलपीजी में लिक्विड पेट्रोलियम गैस इसका फुल फॉर्म है एलपीजी का, और एक सीएनजी का है कंप्रेस्ड नेचुरल गैस, ठीक है। तो उसका सीएनजी में आपका मीथेन और इथेन होता है, एलपीजी में ब्यूटेन और प्रोपेन होता है। और कोल गैस जो होता है उसमें आपका हाइड्रोजन भी होता है, मीथेन होता है और कार्बन डाइऑक्साइड होता है। कोल गैस मतलब जो कार्बन से रिलेटेड होते हैं, अ, कोयले वगैरह से रिलेटेड होते हैं, उससे मैंने बताया था कि आपको मीथेन गैस वहाँ से रिलीज ही होता है, कार्बन डाइऑक्साइड आप जानते ही हैं, और हाइड्रोजन भी इसमें पाए जाते हैं। और फोर्थ है वाटर गैस। वाटर गैस जो होता है उसमें कार्बन मोनोऑक्साइड होता है और हाइड्रोजन होता है। और आपका तो यही है, गलत नहीं, ये गलत है, आपका सही सुमेलित नहीं है। वाटर गैस में आपका मीथेन नहीं होगा, कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन होगा। ओके, तो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है राइट हो जाएगा। Next question, Indian, Indian gas, Indian gas LPG का एक मिश्रण है। आपको बताना है इनमें से एलपीजी का एक मिश्रण है, कौन सा है ये? ब्यूटेन एवं हाइड्रोजन, ब्यूटेन, ब्यूटेन एवं ऑक्सीजन, ब्यूटेन एवं प्रोपेन और मीथेन एवं ऑक्सीजन का। तो चलिए ये भी आपका यूपीपीसीएस में आया हुआ क्वेश्चन है, तो जल्दी से आंसर दीजिए क्या हो सकता है। इंडियन गैस में एलपीजी में किसका किसका मिश्रण होता है, ये भी आप लोग आसानी से बता सकते हैं यदि पिछला वीडियो आप लोग देखे होंगे तो। तो चलिए आंसर दीजिए क्या हो सकता है। तो जो घरेलू ईंधन के रूप में प्रयुक्त होता है एलपीजी, जिसे हम तरलीकृत पेट्रोलियम गैस या लिक्विड पेट्रोलियम गैस भी कहते हैं, ये हाइड्रोजन गैसों का एक ज्वलनशील मिश्रण होता है और इसमें प्रोपेन और ब्यूटेन का मिश्रण होता है। एलपीजी के रिसाव की पहचान करने के लिए उसमें कुछ गंधयुक्त पदार्थ भी मिला देते हैं, जैसे मरकेप्टन। ओके, मरकेप्टन को मिला देते हैं, जिससे यदि गैस रिसाव होता है तो हमको उसके महक से पता चल जाता है कि कहीं गैस में लीकेज है। तो आपका इसमें कौन सा गैस कौन सा हो गया, किसका मिश्रण है आपका? प्रोपेन और ब्यूटेन का मिश्रण है। आपका कौन सा राइट हो गया? ऑप्शन नंबर थर्ड जो है राइट हो जाएगा, प्रोपेन एवं ब्यूटेन, ब्यूटेन। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन से कथन सत्य हैं? आपको बताना इनमें से कौन से कथन है जो सत्य हैं। तरलीकृत पेट्रोलियम गैस का मुख्य घटक मीथेन होता है।
सेकंड है मीथेन घरों तथा कारखानों में जलाने के लिए सीधे प्रयोग में लाई जा सकती है, जहां वह पाइपलाइनों से उपलब्ध कराई जा सकती है। थर्ड है एक और दो, दोनों। फोर्थ है ना तो एक ना तो दो। तो चलिए आंसर दीजिए, ये आपका आईएएस में आया हुआ क्वेश्चन है, तो आंसर देने की कोशिश कीजिए क्या हो सकता है। तो अभी मैंने आपको बताया कि तरलीकृत जो पेट्रोलियम होता है या एलपीजी होता है या लिक्विड पेट्रोलियम गैस होता है, उसका मुख्य घटक आपका मीथेन नहीं होता है, बल्कि आपका क्या होता है, प्रोपेन और ब्यूटेन होता है। तो ये आपका गलत हो गया। सेकंड है मीथेन जो होता है ये घरों तथा कारखानों में जलाने के लिए सीधे प्रयोग में लाई जा सकती है, जहां वह पाइपलाइनों से उपलब्ध कराई जा सकती है। ये आपका गलत है। जो लिक्विड पेट्रोलियम गैस होता है वो एलपीजी के जो मुख्य घटक है वो प्रोपेन और ब्यूटेन है, और बायोमास में जो उपस्थित मीथेन होता है वो ईंधन के रूप में सीधे प्रयुक्त किया जाता है। तो आपका केवल केवल दूसरा सही है, पहला गलत है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। घरेलू एलपीजी सिलेंडरों में दाब मापक नहीं प्रदान किए जाते हैं क्योंकि पहला ऑप्शन ये बहुत महंगे होते हैं, सेकंड है ये एलपीजी सिलेंडर में गैस की मात्रा को प्रदर्शित नहीं करते हैं, नहीं कर सकते हैं, तीसरा है इनका प्रयोग निरापद नहीं है, और चौथा है ये एलपीजी द्वारा चोक हो जाते हैं। तो इसमें आपको बताना है कि जो घरेलू एलपीजी सिलेंडर है उसमें हम दाब मापक का प्रयोग क्यों नहीं करते, दाब मापक क्यों नहीं प्रदान किए जाते हैं, तो उसका रीज़न बताना है। तो चलिए आंसर दीजिए क्या हो सकता है। तो ऑक्सीजन या अन्य गैस जो होते हैं उसके सिलेंडर में गैस जो होते हैं गैसीय अवस्था में विद्यमान रहते हैं, लेकिन जो घरेलू एलपीजी गैस होता है, सिलेंडर होता है, उसमें गैस जो होता है लिक्विड अवस्था में होता है, और इसी कारण जो है दाब मापक यंत्रों को लगाने पर एलपीजी सिलेंडरों में गैस की मात्रा को प्रदर्शित नहीं किया जा सकता है। तो आपका इसमें कौन सा ऑप्शन राइट है? आपका ऑप्शन नंबर सेकेंड जो है राइट हो जाएगा। एलपीजी सिलेंडर जो होती है इसमें गैस की मात्रा को प्रदर्शित नहीं कर सकते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सीएनजी है, आपको बताना है सीएनजी क्या है। Compressed natural gas, cyanogen natural gas, condense natural nitrogen gas, control natural gas. तो इसका तो आप लोग आसानी से आंसर दे सकते हैं कि एलपीजी क्या, सीएनजी क्या है। तो जल्दी से आंसर दीजिए, ये भी आपका यूपीपीसीएस में आया हुआ क्वेश्चन है। तो सीएनजी का फुल फॉर्म हम अभी मैंने बताया कि आपका कंप्रेस्ड नेचुरल गैस होता है। आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा, कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। इसको हम हिंदी में संपीड़ित प्राकृतिक गैस भी कहते हैं। और मानक जो वायुमंडलीय दाब पर प्राकृतिक गैस जितना आयतन घेरती है उसके एक परसेंट से भी कम आयतन तक प्राकृतिक गैस को संपीड़ित कर सीएनजी का उत्पादन किया जाता है। तो आपका कौन सा ऑप्शन, आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वचालित वाहनों में प्रदूषण नियंत्रण हेतु प्रयुक्त सीएनजी में मुख्यतः उपस्थित होता है C H four, C O two, N two, S three. ये भी आपका पीसीएस में आया हुआ क्वेश्चन है। तो आपको बताना है कि जो स्वचालित वाहन होते हैं, जो स्वयं चलते हैं वाहन, उसमें प्रदूषण को रोकने के लिए किस सीएनजी जो होता है उसमें क्या प्रयुक्त होता है, कौन सी गैस का उसमें उपस्थित होता है सीएनजी में। तो चलिए आंसर दीजिए क्या हो सकता है। तो सीएनजी जो होता है ये धरती के भीतर या अंदर पाए जाने वाले हाइड्रोकार्बन का मिश्रण होता है। इसमें आपका अस्सी परसेंट से अस्सी से नब्बे परसेंट, अस्सी से नब्बे परसेंट जो होता है आपकी इसमें मीथेन की मात्रा होती है। और मीथेन जो होता है ये गैस पेट्रोल एवं डीजल की तुलना में कार्बन मोनोऑक्साइड को सत्तर परसेंट, कार्बन मोनोऑक्साइड का सत्तर परसेंट और नाइट्रोजन ऑक्साइड का एट्टी सेवन परसेंट और आपका जैविक गैसों को लगभग एट्टी नाइन परसेंट से कम भी उत्सर्जित करता है। तो आपका इसमें कौन सा ऑप्शन राइट है? आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा, सी एच फोर, जिसे मीथेन कहते हैं। और मीथेन ये धरती के नीचे पाए जाने वाले हाइड्रोकार्बन का मिश्रण होता है। इसमें अस्सी से नब्बे परसेंट मात्रा मीथेन गैस की होती है। और मीथेन गैस पेट्रोल एवं डीजल की तुलना में कार्बन मोनोऑक्साइड को सत्तर प्रतिशत और नाइट्रोजन ऑक्साइड को सत्तासी प्रतिशत और जैविक गैसों को लगभग नवासी परसेंट प्रतिशत कम उत्सर्जित करते हैं। तो आपका ऑप्शन कौन सा राइट है? आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, सिलेंडर में भरकर खाना पकाने वाली गैस की आपूर्ति किस रूप में की जाती है? सिलेंडर में जो गैस भरा जाता है और खाना बनाया जाता है उस वाले सिलेंडर में जो गैस की आपूर्ति होती है किस रूप में होती है? तरल, गैस, ठोस, घोल। तो इसका आंसर तो आप लोग बहुत आसानी से बता सकते हैं। जल्दी से बताइए क्या हो सकता है, कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो सकता है, आपको तो पता ही है। तो चलिए आंसर दीजिए क्या होगा। तो ऑक्सीजन या अन्य गैस के सिलेंडर में जो गैस होता है वो गैसीय अवस्था में विद्यमान रहता है, लेकिन जो घरेलू एलपीजी होता है उसमें जो गैस भरे जाती है वो लिक्विड अवस्था में होती है। और आपको तो अब आंसर पता चल गया कि ये जो घरेलू गैस होता है उसमें आपका तरल अवस्था लिक्विड अवस्था में होता है और बाकी सारे सिलेंडरों में आपका गैस के रूप में पाए जाते हैं। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है द्रवित पेट्रोलियम गैस को अत्यधिक ताप तथा उच्च दाब में द्रवित किया जाता है, जिसमें विशेष रूप से अभिकल्पित पात्रों में उसका संग्रहण अथवा परिवहन सुसाध्य हो सके। सेकंड है भारत में प्रथम एलएनजी टर्मिनल हौसन में निर्मित हुआ। तीसरा है द्रवित पेट्रोलियम गैस से प्राकृतिक गैस द्रव्यों का पृथक्करण किया जाता है और इनमें ईथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन तथा प्राकृतिक गैसोलीन सम्मिलित हैं। उपर्युक्त कथनों में से कौन से सही है? केवल एक, केवल एक और तीन, दो और तीन, एक, दो और तीन। तो आपको बताना है इनमें से कौन से सही है। आईएएस में आया हुआ क्वेश्चन है, तो चलिए आंसर देने की कोशिश कीजिए क्या होता है। तो पहला हम लोग देखते हैं, इसमें कह रहा है कि द्रवित प्राकृतिक गैस को अत्यधिक ताप और उच्च दाब में द्रवित किया जाता है, ये तो सही है, जिससे विशेष रूप से अभिकल्पित पात्रों में उसका संग्रहण या परिवहन सुसाध्य हो सके। जो लिक्विड पेट्रोलियम गैस है उसको हम अधिक अत्यधिक ताप और दाब पे उसको द्रवित करते हैं और जिससे उसको हम आसानी से उस पात्र में भर सकें या रख सकें जिसमें हमको रखना है। तो पेट्रोलियम जो होता है ये कुओं से, पेट्रोलियम जो होता है ये कुओं में द्रव की सतह पर पाए जाने वाले हल्के हाइड्रोकार्बन के गैसीय मिश्रण होते हैं, जिसे हम प्राकृतिक गैस कहते हैं। और प्राकृतिक गैस जो होता है उसका जो संगठन होता है उसमें मीथेन आपका अस्सी परसेंट होता है, मीथेन अस्सी परसेंट होता है, ईथन जो होता है वो सात परसेंट होता है, प्रोपेन आपका छः परसेंट होता है और नॉर्मल ब्यूटेन जो होता है ये चार परसेंट और आइसोब्यूटेन जो होता है वो तीन परसेंट होता है। तो प्राकृतिक गैस में आपका methane, ethane, propane, normal butane और आइसोब्यूटेन पाए जाते हैं। और प्रोपेन एवं ब्यूटेन को इस मिश्रण से पृथक करके उच्च दाब पर द्रवित कर लिया जाता है, जिससे हमको एलपीजी या लिक्विड पेट्रोलियम गैस प्राप्त हो जाता है और यह रसोई गैस में प्रयुक्त किया जाता है। तो आपका इसमें पहला आपका सही हो गया था, क्योंकि लिक्विड पेट्रोलियम गैस को अत्यधिक ताप और दाब देकर उसको द्रव अवस्था में रखा जाता है, जिससे उसको हम बर्तन में, किसी भी बर्तन में संग्रहित या इकट्ठा कर सकें। तो आपका पहला सही था। दूसरा था कि भारत में प्रथम एल एन जी टर्मिनल हासन में निर्मित हुआ है। तो ये प्रथम एल एन जी टर्मिनल जो हासन में नहीं निर्मित हुआ, यहाँ पे आपका गुजरात के दाहेज में स्थापित किया गया है। गुजरात के दाहेज में स्थापित किया गया है पहला दाहेज, ये आपका गुजरात में है, दाहेज में स्थापित किया गया पहला एल एन जी टर्मिनल। तो ये आपका गलत हो गया। तीसरा है, द्रवित पेट्रोलियम गैस से प्राकृतिक गैस द्रव्यों का पृथक्करण किया जाता है और इसमें मेथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन प्राकृतिक गैस, प्राकृतिक गैसोलीन सम्मिलित है। तो अभी मैंने आपको बताया कि जो प्रोपेन और ब्यूटेन के मिश्रण से ही पृथक करके उच्च दाब पर द्रवित कर लिया जाता है, जिससे हम लिक्विड पेट्रोलियम गैस कहते हैं और यह रसोई गैस में प्रयोग किया जाता है। तो आपका इसमें गलत हो गया। जो लिक्विड हम अवस्था में प्राप्त करते हैं उसमें हम केवल केवल प्रोपेन और ब्यूटेन के मिश्रण को ही हम उच्च ताप दाब पर द्रवित अवस्था में इसको करते हैं। तो ये भी आपका गलत हो गया। तो आपका कौन सा राइट है? केवल केवल पहला आपका सही हो गया, ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, गैसोहॉल है, गैसोहॉल क्या है, किसका मिश्रण है, ये बताना है। पहला option ethyl alcohol plus petrol, प्राकृतिक gas plus ethyl alcohol, alcohol में विलायित कोई गैस, एथिल अल्कोहल प्लस मिट्टी का तेल। तो चलिए आंसर दीजिए, गैसोहाल में किसका किसका मिश्रण होता है। तो गैसोहाल जो ईंधन होता है उसमें आपका दस प्रतिशत, दस प्रतिशत जो होता है एनहाइड्रेट्स या एथेनॉल, जिसे हम एथिल अल्कोहल कहते हैं, एन एनहाइड्रस, एनहाइड्रस जिसे एथेनॉल, एनहाइड्रस एथेनॉल होता है, जिसे हम एथिल अल्कोहल कहते हैं। और नब्बे परसेंट जो आपका होता है उसमें गैसोलीन होता है, और गैसोलीन मतलब पेट्रोल का मिश्रण होता है। तो आपका कौन सा ऑप्शन राइट है? एथिल अल्कोहल और पेट्रोल का मिश्रण होता है। दस परसेंट जो होता है वो एनहाइड्रस एथेनॉल होता है, जिसे एथिल अल्कोहल कहते हैं। और नब्बे परसेंट जो आपका गैसोलीन होता है, गैसोलीन में पेट्रोल आपका आता है। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, संपीड़ित प्राकृतिक गैस मुख्यतः है।
सीएनजी मुख्यतः है क्या है? एथेन, प्रोपेन, मीथेन, ब्यूटेन। तो चलिए इसको तो इसका भी आंसर आप लोग आसानी से बता सकते हैं, तो जल्दी से आंसर दीजिए क्या हो सकता है। तो मैंने बताया आपको कि सीएनजी जो होता है धरती के भीतर पाए जाने वाले हाइड्रोकार्बन का मिश्रण होता है और इसमें आपका अस्सी परसेंट जो हो, अस्सी से नब्बे परसेंट जो है मीथेन की मात्रा होती है। और मीथेन गैस जो होता है पेट्रोलियम तथा डीजल की तुलना में कार्बन मोनो कार्बन मोनोऑक्साइड को सत्तर प्रतिशत और नाइट्रोजन ऑक्साइड का को एट्टी सेवन परसेंट और जैविक गैसों को लगभग एट्टी नाइन परसेंट कम उत्सर्जित करता है। तो आपका कौन सा ऑप्शन राइट है? आपका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है राइट हो जाएगा। मीथेन जो होता है ये सीएनजी का मुख्य घटक होता है, मुख्य स्रोत होता है। ओके, और धरातल में अस्सी से नब्बे परसेंट तक मीथेन की मात्रा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ निम्नलिखित होगा, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है कोयला, पेट्रोलियम तथा प्राकृतिक गैस जीवाश्म ईंधन है। सेकंड है गैसोहॉल, बेंजीन तथा अल्कोहल का मिश्रण है। तीसरा है भूतापीय ऊर्जा एक अपारंपरिक ऊर्जा स्रोत है। फोर्थ है गोबर गैस में मुख्यतः मीथेन पाए जाते हैं। तो आपको बताना है कौन से इसमें सही हैं। केवल एक और दो सही, केवल दो और तीन सही, केवल एक दो और तीन सही, एक तीन और चार सही। तो जल्दी से आंसर दीजिए, ये भी आपका यूपीपीसीएस में आया हुआ क्वेश्चन है। तो आप कौन सा ऑप्शन राइट हो सकता है, आप लोग इसको बहुत ही आसानी से बता सकते हैं यदि आप लोग डिटेल ध्यान से सुन रहे होंगे तो। तो चलिए देख लेते हैं। पहला है इसमें कोयला, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस। प्राकृतिक गैस जैव ईंधन है। तो कोयला, खनिज तेल और प्राकृतिक गैस ये ऊर्जा के अनवीकरणीय स्रोत हैं जिसे हम जीवाश्म ईंधन कहते हैं। तो आपका ये पहला जो है राइट हो गया। फिर है सेकंड है गैसोहाल, बेंजीन तथा अल्कोहल का मिश्रण है। तो अभी जस्ट मैंने तुरंत आपको बताया कि गैसोहाल में किसका किसका मिश्रण होता है। तो आप जल्दी से आंसर दीजिए, क्या होता, क्या ये सही है? तो गैसोहाल जो होता है उसको हम ई टेन भी पढ़ते हैं, ई टेन भी कहते हैं। एक ईंधन होता है गैसोहाल या ई टेन जो होता है एक ईंधन होता है जिसमें दस परसेंट आपका दस परसेंट निर्जल एथेनॉल होता है और नब्बे परसेंट आपका गैसोलीन होता है। ये दो का मिश्रण होता है। तो यहाँ आपका क्या दे रहा है, बेंजीन और एल्कोहल। तो ये आपका गलत हो गया ना। अभी मैंने बताया कि एथिल एल्कोहल और पेट्रोल होता है जिसमें बेंजीन और एल्कोहल दिया, तो इस सेकंड आपका गलत हो गया। गैसोहाल जो होता है एक ईंधन होता है जिसमें दस परसेंट आपका निर्जल एथेनॉल और नब्बे परसेंट आपका गैसोलीन का मिश्रण होता है। और तीसरा इसमें दे रहा है भूतापीय ऊर्जा एक अपारंपरिक ऊर्जा स्रोत है। तो पृथ्वी की जो भूतापीय ऊर्जा ऊर्जा ग्रह में जो मूल गठन से खनिजों के रेडियोधर्मी क्षय से और सतह पर अवशोषित सौर ऊर्जा सौर ऊर्जा से उत्पन्न होता है। और यह एक जो है गैर परंपरागत ऊर्जा स्रोत है। गैर परंपरागत या अपरंपरा आप अपारंपरिक ऊर्जा जो है दोनों सेम है। तो आपका तीसरा जो है राइट हो जाएगा। और चौथा है गोबर गैस, जिसे बायोगैस भी कहते हैं। इसका जो मुख्य स्रोत होता है वो आपका मीथेन और कार्बन डाइऑक्साइड होता है। तो ये भी आपका राइट है। तो आपका पहला, तीसरा और चौथा जो है सही हो जाएगा। आपका ऑप्शन नंबर कौन सा राइट है? आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है राइट हो जाएगा, पहला, तीसरा और चौथा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
कार के इंजन में नॉकिंग से बचने के लिए निम्न में से कौन प्रयोग में लाया जाता है? पहला ऑप्शन एथिल एल्कोहल, सेकंड है ब्यूटेन, थर्ड है लेड टेट्राएथिल, फोर्थ है श्वेत पेट्रोल। ये भी आपका यूपीपीसीएस में आया हुआ क्वेश्चन है, तो आंसर दीजिए क्या हो सकता है। कार के इंजन में जो नॉकिंग से बचने के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? तो आंसर देने की कोशिश कीजिए क्या हो सकता है। तो पेट्रोल में tetra ethyl lead, tetra ethyl lead जिसका ऑप्शन होता है C H three C S two का फोर पी बी। पी बी मतलब आप जानते होंगे लेड का ये इंडिकेटर है या सूचक है, ये उसका संकेत है। तो पेट्रोल में टेट्रा एथिल लेड इसलिए मिलाया जाता है ताकि इसकी जो एंटी नॉकिंग क्षमता होती है वो दर बढ़ जाए, एंटी नॉकिंग की क्षमता इसमें बढ़ जाए। तो आपका कौन सा ऑप्शन राइट है? आपका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है राइट हो जाएगा, लेड टेट्रा एथिल। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑटोमोबाइल इंजन में प्रतिहिम के रूप में निम्नलिखित में से किस एक का प्रयोग किया जाता है? Propyl alcohol, ethanol, methanol, ethylene glycol. तो ये आपका आईएएस में आया हुआ क्वेश्चन है, तो जल्दी से आंसर दीजिए क्या हो सकता है, कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। तो एथिलीन ग्लाइकॉल जो होता है, एथिलीन ग्लाइकॉल, उसका फार्मूला होता है C two H six O two होता है और यह एक कार्बनिक पदार्थ होता है जिसका प्रयोग ऑटोमोबाइल प्रशीतक के रूप में किया जाता है और इसका जो गलनांक है माइनस बारह दशमलव नौ डिग्री सेंटीग्रेड होता है। इसका जो गलनांक होता है, गलनांक पॉइंट इसका माइनस बारह दशमलव नौ डिग्री सेंटीग्रेड होता है और एथिलीन एल ग्लाइकॉल जो होता है उसका formula C two H five O two होता है। तो आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है राइट हो जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारी वाहन में डीजल का उपयोग इसलिए किया जाता है। पहला ऑप्शन अधिक माइलेज और इंजन की सुरक्षा, सेकंड है कम खर्च और ईंधन की बचत, थर्ड है उच्च क्षमता और अधिक आर्थिक बचत, फोर्थ है पेट्रोल की अपेक्षा सस्ता होने के कारण। तो चलिए आंसर दीजिए क्या हो सकता है, ये भी आपका यूपीपीसीएस का क्वेश्चन है। तो कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा? तो डीजल इंजन का जो प्रयोग होता है वो भारी वाहनों में होता है क्योंकि यह भारी बोझ को खींचने के लिए अधिक शक्ति प्रदान करता है, जो कि इन भारी वाहनों की कुल ईंधन खपत में कमी लाता है। तो कौन सा ऑप्शन आपका राइट होगा? आपका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है राइट हो जाएगा, उच्च क्षमता और आर्थिक बचत, इनकम की भी बचत होगी और आपका क्षमता भी अधिक देगा क्योंकि भारी बोझ रहेगा उसको खींचने के लिए अधिक शक्ति की आवश्यकता होती है। तो आपका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है राइट हो जाएगा। Next question, tetra ethyl lead petrol में मिलाया जाता है। टेट्रा इथाइल लेड जो होता है वो पेट्रोल में क्यों मिलाया जाता है ये बताना है। पहला ऑप्शन इसे जमने से बचाने के लिए, सेकंड है इसका स्फुरलिंग बिंदु बढ़ाने के लिए, तीसरा है इसकी एंटी नॉकिंग रेटिंग या अपस्फोटन दर को बढ़ाने के लिए, फोर्थ है इनका क्वथनांक बढ़ाने के लिए। तो चलिए आंसर दीजिए, ये भी आपका यूपीपीसीएस का क्वेश्चन है। तो अभी मैंने आपको बताया, इसका आंसर आप लोग आसानी से दे सकते हैं, तो जल्दी से दीजिए क्या हो सकता है। तो पेट्रोल में टेट्रा एथिल लेड जो होता है इसलिए मिलाया जाता है क्योंकि इसकी जो एंटी नॉकिंग दर है या अपस्फोटन दर जो है वो आपका बढ़ जाए, इसीलिए आपका इसमें आपको lead tetra lead tetra ethyl जो है आपका पेट्रोल में मिलाया जाता है ताकि उसकी अपस्फोटन दर बढ़ जाए या एंटी नॉकिंग क्षमता जो है बढ़ जाए। आपका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है राइट हो गया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, मोटर कारों की अपेक्षाकृत नए मॉडलों की निम्नलिखित विशेषताओं पर विचार कीजिए। पहला है रेडियल टायर, सेकंड है सुप्रवाही ढांचा, तीसरा है बहुबिंदु ईंधन अंतःक्षेप, फोर्थ है उत्प्रेरक परिवर्तन रेचक सहित। इनमें से कौन कौन सी विशेषताएं मोटर कारों की अपेक्षाकृत नए मॉडलों को अधिक ईंधन दक्ष बनाती है? पहला दूसरा, दूसरा तीसरा, दूसरा तीसरा चौथा, पहला तीसरा चौथा। तो चलिए आंसर दीजिए क्या हो सकता है। ये आपका आईएएस में आया हुआ क्वेश्चन है। तो चलिए देख लेते हैं। रेडियल टायर जो होते हैं, रेडियल रेडियल टायर के कारण आपका घर्षण बल को कम कर, करते हैं, जिससे मोटर कार की जो कार्य क्षमता या गति होती है वो बढ़ जाती है। तो ये आपका पहला सही हो गया। सेकंड है इसमें बहुबिंदु ईंधन अंतःक्षेप। बहुबिंदु अंतःक्षेप जो होते हैं इसे ईंधन कम खर्च होता है और इसमें ईंधन कम खर्च होता है और गति भी इसकी ज़्यादा होती है, गति भी बढ़ जाती है, तो ये भी आपका राइट हो गया। और उत्प्रेरक परिवर्तक रेचक सहित जो होते हैं ये कार्य प्रणाली जो होते हैं मोटर को गर्म होने से बचाते हैं, जिससे उनकी कार्यक्षमता और बढ़ जाती है। तो ये भी आपका हो गया। सुप्रवाही ढांचा, इससे कोई लेना देना नहीं है। तो आपका पहला, तीसरा और चौथा जो है ये राइट हो जाएगा। आपका ऑप्शन नंबर किसमें है, आपको आपका ऑप्शन नंबर फोर्थ जो है ये राइट हो जाएगा, पहला, तीसरा और चौथा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, गाड़ियों को चलाने के लिए हाइड्रोजन गैस सुविधाजनक रूप से ईंधन के रूप में प्रयोग में लाई जा सकती है यदि वह कम ताप पर किसी पदार्थ द्वारा शोषित हो ताकि वह निर्वातक द्वारा उत्पन्न तापमान पर मुक्त हो सके। वह पदार्थ कौन सा है जो भारत में पाया जाता है? पहला ऑप्शन हाइड्राइट, सेकंड है कोयला, तीसरा है सोप स्टोन, फोर्थ है रेजिन। तो ये भी आपका यूपीपीसीएस में आया क्वेश्चन है। तो जल्दी बताइए क्या हो सकता है, कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो सकता है, जिसमें दे रहा है कि गाड़ियों को चलाने के लिए हाइड्रोजन गैस सुविधाजनक रूप से ईंधन के रूप में प्रयोग में लाई जाती है, ये तो सही है। यदि वह कम ताप पर किसी पदार्थ द्वारा शोषित हो ताकि उसका निर्वातक द्वारा उत्पन्न तापमान पर मुक्त हो सके, वह पदार्थ कौन सा है जो भारत में पाया जाता है? इसमें क्या मिलाया जाता है हाइड्रोजन में जिससे ये गाड़ी जो सुविधा से चलती है, तापमान कम मुक्त होता है? तो चलिए आंसर दीजिए क्या हो सकता है। तो हाइड्रोजन गैस बहुत कम तापमान पर पैलेडियम हाइड्राइड द्वारा अवशोषित कर ली जाती है ताकि वह निर्वातक द्वारा उत्पन्न जो है तापमान तापमान पर मुक्त हो सके। तो आपका इसमें कौन सा ऑप्शन राइट है? आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो जाएगा। हाइड्राइड का यूज़ करते हैं आपका गाड़ियों को चलाने के लिए जो हाइड्रोजन होता है, हाइड्रोजन गैस को बहुत कम तापमान पर बहुत कम तापमान पर पैलेडियम हाइड्राइड द्वारा अवशोषित कर ली जाती है, जिससे वह निर्वातक द्वारा उत्पन्न तापमान पर मुक्त हो सकता है। तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट जो है राइट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, शैवाल आधारित जैव ईंधनों का उत्पादन संभव है, लेकिन इस उद्योग के संवर्धन में विकासशील देशों की क्या संभावित सीमा है? पहला ऑप्शन है शैवाल आधारित जैव ईंधन का उत्पादन केवल समुद्रों में ही होता है।
या समुद्रों में ही संभव है, महाद्वीपों में नहीं। सेकंड है शैवाल आधारित जैव ईंधन उत्पादन को स्थापित करने और इंजीनियरिंग करने हेतु निर्माण पूरा हो, पूरा होने पर उच्च स्तरीय विशेषज्ञता या प्रौद्योगिकी की जरूरत होती है। तीसरा है आर्थिक रूप से व्यवहार उत्पादन के लिए बड़े पैमाने पर सुविधाओं की स्थापना की आवश्यकता होती है, जिससे पारिस्थितिक एवं सामाजिक सरोकार उत्पन्न हो सके। तो कूट की सहायता से बताना है कौन से सही है, पहला, दूसरा, दूसरा, तीसरा, केवल तीसरा, एक, दो, तीन। तो जल्दी से आंसर दीजिए, ये अब आपका आई में आया हुआ क्वेश्चन है, तो कौन सा ऑप्शन आपका राइट हो सकता है। तो शैवाल आधारित जो जैव ईंधन का उत्पादन होता है वो समुद्रों, महाद्वीपों दोनों में संभव होता है, और यहाँ पे आपका दे रहा है कि समुद्रों में संभव है जबकि महाद्वीपों में नहीं, तो आपका पहला जो है गलत हो गया। दूसरा है इसमें कि फिर है इस ईंधनों के उत्पादन और अभियांत्रिकी करने हेतु तो उच्च स्तर की विशेषज्ञता की आवश्यकता होती है, तो ये भी आपका राइट हो गया सेकंड वाला भी। और साथ ही इसमें अधिक उत्पादन के लिए नवाचार हेतु ज्ञान और अनुभव की भी आवश्यकता होती है। और दुर्बल निवेश हेतु स्थिति वाले जो विकासशील देश हैं उसमें इस प्रकार के ईंधन का उत्पादन कठिन है, क्योंकि इस हेतु अधिक पूंजी निवेश की जरूरत पड़ती है। और साथ ही आर्थिक रूप से जो व्यवहार उत्पादन के लिए बड़े पैमाने पर सुविधाओं की स्थापना से पारिस्थितिक एवं समाज प्रतिकूल रूप से प्रभावित हो सकते हैं। तो आपका इसमें पहला जो है गलत हो गया, दूसरा भी आपका राइट हो गया, क्योंकि शैवाल आधारित जैव ईंधन उत्पादन स्थापित करने के लिए इंजीनियरिंग का निर्माण भी किया जाता है और उच्च स्तर के जो इसमें विशेषज्ञता या प्रौद्योगिकी भी जरूरत होती है, ये आपका सही है। तीसरा जो है आर्थिक रूप से जो उत्पादन होता है उसके लिए बड़ी सुविधाओं और पारिस्थितिक और समाज सामाजिक सरोकार उत्पन्न किया जाता है, ये भी आपका राइट है। आपका दूसरा और तीसरा जो है राइट हो जाएगा। तो कौन सा ऑप्शन आपका राइट है? आपका ऑप्शन नंबर सेकंड जो है राइट हो जाएगा, दूसरा और तीसरा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा एलपीजी का मुख्य अवयव है? आपको बताना है इनमें से एलपीजी का मुख्य अवयव कौन सा है। हेक्सेन, पेंटेन, ब्यूटेन, मीथेन। तो चलिए इसका भी आंसर आप लोग बहुत आसानी से बता सकते हैं, जल्दी से बताइए क्या हो सकता है। ये भी आपका यूपीपीएससी का क्वेश्चन है। तो एलपीजी का मुख्य अवयव क्या है? तो जो लिक्विड पेट्रोलियम गैस है या एलपीजी जो होता है उसका मुख्य आधार आपका ब्यूटेन होता है। और लिक्विड पेट्रोलियम गैस जो होता है उसमें प्रोपेन, ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन हाइड्रोकार्बनों का मिश्रण होता है और घरों में या रसोई गैस के रूप में प्रयुक्त भी होता है। इसमें अत्यंत उच्च ताप पर प्रोपेन, ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन जैसी गैस द्रवित होती है और इन्हीं द्रवित हाइड्रोकार्बन के मिश्रण को हम द्रवित पेट्रोलियम गैस या एलपीजी कहते हैं। और यह प्राकृतिक गैस तथा पेट्रोलियम के प्रभाजी आसवन से प्राप्त होता है। एलपीजी के रिसाव की पहचान के लिए उसमें कुछ दुर्गंध युक्त पदार्थ भी डाल देते हैं, जैसे मरकेप्टन इत्यादि जो होता है उसमें मिलाया जाता है। तो आपका कौन सा ऑप्शन राइट हो गया? आपका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है राइट हो गया, ब्यूटेन। आपका ऑप्शन नंबर थर्ड जो है राइट हो गया, ब्यूटेन। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन, घरेलू ईंधन के रूप में प्रयुक्त एलपीजी में मुख्यतः होती है मीथेन, प्रोपेन, एथिलीन, ब्यूटेन, उपर्युक्त में से कोई नहीं या उपर्युक्त में से एक से अधिक। तो चलिए जल्दी से आंसर दीजिए क्या हो सकता है, इसका भी आंसर आप लोग आसानी से बता सकते हैं, तो आंसर दीजिए। तो घरेलू ईंधन के रूप में जो प्रयुक्त एलपीजी होता है, जिसे हम लिक्विड पेट्रोलियम गैस या तरलीकृत पेट्रोलियम गैस कहते हैं, ये हाइड्रोकार्बन गैसों का एक ज्वलनशील मिश्रण होता है। इसमें आपका प्रोपेन और ब्यूटेन का मिश्रण होता है। एलपीजी के जो रिसाव की पहचान के लिए इसमें हम मरकेप्टन नामक जो है पदार्थ, गंधयुक्त पदार्थ इसमें मिला देते हैं। तो आपका इसमें देखिए प्रोपेन और ब्यूटेन दो दिया है, प्रोपेन भी हो सकता है आपका, ब्यूटेन भी हो सकता है। तो आपका ऑप्शन इसमें ये सही हो जाएगा पांचवा, उपर्युक्त में से एक से अधिक या उपयुक्त में से कोई नहीं, ये आपका ऑप्शन राइट हो जाएगा। ओके, तो इस प्रकार फ्रेंड आपको आज का सेशन अच्छा लगा होगा और कुछ पुराना रिवीजन हुआ होगा, कुछ नई नॉलेज भी मिली होगी। तो आप लोग वीडियो को बार बार रिवीजन करा किया कीजिए और वीडियो जब तक जरूरत ना हो वीडियो को आप लोग देखना मिस मत किया कीजिए, गैप मत किया कीजिए, रेगुलर वीडियो देखा कीजिए, तभी आप लोग को जो भी टॉपिक होगा वो समझ में आएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much all friends.